Hello friends, kanchan ki kitchen में आपका स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और आसान सी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप बड़े ही आसान तरीके से बना सकते हो। और ऐसे तो चने जो हैं हर तरीके से फ़ायदेमंद ही होते हैं, चाहे आप भुना हुआ खाइए या फिर इस तरह से अंकुरित करके खाइए। बहुत सारे लोगों को इस तरह से अंकुरित कच्चे चने खाना पसंद नहीं रहता क्योंकि उन्हें अच्छा नहीं लगता है। तो उस केस में आप यहाँ पर ऐसे चटपटे मसालेदार चने बनाकर दोगे तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इसको बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर अंकुरित चने ले लेना है। वैसे अगर आप चाहो तो इसे बिना अंकुरित चने से भी बना सकते हो। वैसे चने को कई तरीके से अंकुरित किया जा सकता है। आप कपड़े में लपेट कर इसे अंकुरित कर सकते हैं या फिर आप बिना कपड़े लपेटे भी इसे अंकुरित कर सकते हैं। मैंने चने को अंकुरित करने के दो तीन तरीके बताए हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आपको चने अंकुरित करना नहीं आता है तो आप वहां से देखकर चने को अंकुरित करना सीख सकते हैं। तो सबसे पहले हम गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई के गर्म होते ही सबसे पहले इसमें तेल डाल देना है। तेल इसमें बहुत ही कम लगता है, दो से तीन चम्मच ही इसमें तेल ऐड करना है। तेल के गर्म होते ही जीरा डाल देंगे और एक छोटी सी प्याज को कट करके इसमें डाल देंगे और प्याज का हल्का सा कलर चेंज होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। यानी कि बिल्कुल हल्का सा प्याज जैसी फ्राई हो जाएगी, हल्का हल्का सा इसमें कलर आने लगेगा, तब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च। मिर्च आप जितना तीखा खाते हो उस हिसाब से ऐड कर दीजिएगा। मिर्च को कुछ सेकंड तक हम फ्राई कर लेंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे लहसुन। बारह से पंद्रह कली लहसुन को बारीक कट करके डाल देना है। इसके बाद यहाँ पर हमने चार प्याज लिए हैं। प्याज यहाँ पर आप अपने पसंद से थोड़ा सा कम या ज़्यादा ले सकते हैं। आप चाहो तो इसे सिर्फ एक प्याज से भी बना सकते हो या फिर आप बिना प्याज के भी इसे बना सकते हो अगर आपको प्याज नहीं पसंद है तो। प्याज को हल्का सा फ्राई करेंगे। इस तरह से प्याज के जो लच्छे हैं इसे खुलने लगेंगे, तभी इसमें हम डालेंगे अंकुरित चने और इसे हम अच्छे से मिक्स करते हुए एक मिनट तक भूनेंगे। प्याज और चने को एक साथ ही इसे भून लेना है। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से भून लिया है। लगभग तीस से चालीस सेकंड के लिए हमने इसे भुना है मीडियम फ्लेम पर। अब इसका ढक्कन लगा देंगे और दो मिनट तक हम इसे ऐसे ही पकने देंगे। तो यहाँ पर हमने इसे दो मिनट तक पका लिया है। अब इसका ढक्कन हटाएंगे और फिर से इसे चलाएंगे एक बार। आप देख सकते हैं यहाँ पर प्याज जो है वो हल्की सी ट्रांसपेरेंट हो गई है, मतलब हल्की सी सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर देना है और इसके बाद आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम इसमें हम डालेंगे गरम मसाले का पाउडर। और इसके बाद मसाला हमारा जले नहीं तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, बस इतने से ज़्यादा पानी नहीं डालना है। इसी पानी से मसाला भी हमारा अच्छे से भुन जाएगा और चना भी अच्छे से पक जाएगा। इससे ज़्यादा पानी हम इसमें नहीं यूज करेंगे।
अच्छे से मिला दिया हमने, अब इसे ढक देंगे और ढक करके इसे लगभग दो से तीन मिनट तक फिर से पका लेना है। इसके बाद इसका ढक्कन हटाएँगे और एक बार इसे फिर से मिक्स करना है। ये देखिए, अब इसमें हम डालेंगे नमक, क्योंकि हमने अभी तक इसमें नमक नहीं ऐड किया है तो स्वाद अनुसार इसमें आपको नमक डाल देना है और नमक को भी अच्छे से मिला देना है। तो यहाँ पर नमक भी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे फिर से कवर कर देना है और बीच बीच में इसे चलाते हुए चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे, या फिर चना जो है जब तक पक नहीं जाता है तब तक आपको इसे पका लेना है। तो यहाँ पर चना बहुत ही अच्छे से पक चुका है, ये देखिए। तो इस तरह से एक बार इसे चलाना है। यहाँ पर हमने एक मिर्ची को बीच से चीरा लगाकर इसमें ऐड कर दिया है। अच्छे से मिला लेंगे एक बार। और यहाँ पर आप चाहो तो चने को चेक कर सकते हो। इसके बाद थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डालकर अच्छे से मिला देना है। ये देखिए, बहुत ही चटपटा, बहुत ही टेस्टी हमारा chana masala बनकर रेडी हो गया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसके बाद इसे सर्व कर लेना है। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो इस बारिश के मौसम में अगर आपको तीखा चटपटा कुछ खाने का मन है तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा। बहुत ही जल्दी बन जाता है और टेस्टी तो लगता ही है, साथ ही साथ ही बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो एक बार आप इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा। आप चाहो तो इसे रोटी के साथ भी खा सकते हो या फिर आप ऐसे ही इसे खा सकते हो। और हमारा ये तरीका आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं इसी तरह से हर रोज़ नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ। तो हर रोज़ नई नई रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और इस तरह से एक बार आप इस chana masala को ज़रूर से ट्राई करिएगा, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।